हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। अवध विश्वविद्यालय बीएड सेकेंड ईयर के बच्चों से थोड़ी सी बात करनी है, उन्हें एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताना है। दोस्तों, आपका जो सेकेंड पेपर है, अधिगम का आकलन एवं क्रियात्मक अनुसंधान, assessment of learning and action research, तो दोस्तों इसमें कुछ न्यूमेरिकल प्रश्न पूछे जाते हैं और बहुत ही फिक्स न्यूमेरिकल प्रश्न है और अच्छे खासे नंबर में पूछे जाते हैं। तो एक प्रश्न ऐसा है जो कई बार रिपीट हुआ है, उस प्रश्न को मुझे आपको दिखाना था। तो चलिए सीधे हम डायरेक्ट चलते हैं, कहाँ पे चलते हैं, डायरेक्ट उस प्रश्न पत्र के पीडीएफ पे चलते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि ये आपका सेकंड पेपर का RMLU का सेकंड पेपर का पीडीएफ है, जिसमें चार सालों के क्वेश्चंस पेपर यहाँ पे मौजूद है। ठीक है, अगर आपके पास ये पीडीएफ नहीं है तो टेलीग्राम में एक लिंक होगा, उस पर क्लिक करिए, Telegram group से ज्वाइन करिए, मैं आपको ये पूरा पीडीएफ आपको सेंड कर दूंगा। ठीक है, अब आइए बात करते हैं वो कौन सा क्वेश्चन है मैं जिसकी बात कर रहा हूँ। तो देखिए सेक्शन सी में एक प्रश्न पूछा है पंद्रह नंबर में, पंद्रह नंबर में क्या सवाल पूछा है उस प्रश्न को आप ध्यान से देखिए। निम्नलिखित पद्धतियों से सहसंबंध गुणांक की गणना कीजिए और अपने परिणाम की व्याख्या कीजिए। ठीक है, ये प्रश्न है। थोड़ा इंग्लिश मीडियम वालों की बात कर लो, उनकी बड़ी शिकायत रहती है कि इंग्लिश में मैं नहीं बताता, तो देख लीजिए। Calculate the coefficient of correlation from the following data, also inter interpret your result. निम्नलिखित पद्धतियों में सहसंबंध की गुणांक की गणना करनी है और अपने परिणाम की व्याख्या करनी है, और ये हमें चार्ट दे दिया गया है। ठीक है, आप देख सकते हैं कि ये क्वेश्चन पेपर कौन सा है, अवध विश्वविद्यालय के 2020 का प्रश्न पत्र है। ठीक है दोस्तों, अब आइए चलते हैं 2019 की तरफ। एक्चुअली not 19, ये 18 का प्रश्न पत्र है, 19 का प्रश्न पत्र नहीं है। तो आप देखेंगे यहाँ भी प्रश्न आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित पदों में से सहसंबंध गुणांक की गणना कीजिए और अपने परिणाम की व्याख्या करिए। यहाँ भी प्रश्न ये पूछा गया है। चलिए इसके पहले के प्रश्न भी देख लेते हैं। तो इसके पहले के क्वेश्चन आप देखेंगे तो उसमें भी आपको एक प्रश्न आपको यहाँ से मिलेगा कि नीचे 10 विद्यार्थियों के विज्ञान और गणित के प्राप्तांक दिए हैं, उनके मूल्यांकन के बीच सह संबंध क्रम अंतर्विधि। यहाँ ध्यान से देखिए, यहाँ पे आपको एक चीज़ मेंशन किया है, क्रम अंतर्विधि। क्रम अंतर्विधि, क्रम अंतर्विधि से निकालना क्या है, निकालना अभी भी सहसंबंध गुणांक ही है। समझ में आ रही है दोस्तों, सहसंबंध गुणांक ही निकालना है क्रम अंतर्विधि से। ओके, तो ये बात हो गई। अब आप देख सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कि कितना ये रिपीट हुआ क्वेश्चन, कितनी बार ये क्वेश्चन बार बार रिपीट करके पूछा जा रहा है। ठीक है, अब आइए तो चलिए हम इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। आप एक चीज़ और यहाँ पे नोटिस करिए, क्रमांतर विधि से ये जो प्रश्न पूछा जा रहा है उसमें एक प्रश्न में ये मेंशन मेथड मेंशन किया गया क्रम अंतर्विधि से, बाकी अन्य वर्षों में आपका यह मेंशन नहीं किया गया कि किस विधि से निकालना है। आपको बस ये कहा गया है कि सह संबंध गुणांक निकालना है। आपसे बस ये कहा जा रहा है कि यहाँ से देख लीजिए, सह संबंध गुणांक निकालना है और अपने परिणाम की व्याख्या करनी है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन है कि हर साल ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो इसी क्वेश्चन को हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। तो कौन से क्वेश्चन को सॉल्व करें, चलिए हम इस वाले प्रश्न को सॉल्व कर लेते हैं।
जो 2020 में ये प्रश्न आया था कि calculate the coefficient of correlation from the following data, also interpret your result. मेरी इंग्लिश इतनी ख़राब हो गई। Interpret, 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 interpret. Okay, so uh, you can see that there is a question given ki calculate the coefficient of correlation from the following data, also interpret your result. So now we are going to find what is the coefficient of correlation for this data. Okay, so there is a method to find out. इसको find करने की एक तरीका है, एक मेथड है, और हम इसमें क्रमांतर विधि की ही गणना करेंगे। क्रमांतर विधि से इसके कोरिलेशन निकालेंगे और उसके परिणाम की, उसके रिजल्ट की इंटरप्रेट करेंगे, उसके परिणाम की व्याख्या करेंगे, ठीक है। लेकिन इस वीडियो में नहीं, क्योंकि ये बस इंट्रोडक्शन पार्ट था, बस ये बताना था कि कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लेकिन जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो वो दूसरे वीडियो में सॉल्व करेंगे, ताकि वो शॉर्टली और आसानी से वो जल्दी समझ में आ जाए और सॉल्व हो जाए, ठीक है। तो इस वीडियो को बस ये बताना था कि ये कितना इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न कि हमें कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकालना है, सहसंबंध का गुणांक निकालना है। तो हम अगले वीडियो में इसको सॉल्व करते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, टेलीग्राम में तो मैं ऑलरेडी भेज दूंगा जैसे ही मेरी वीडियो बनेगी, कमेंट में भी यहाँ पे पिन कर दूंगा, आप वहाँ भी से देख सकते हैं। और दोस्तों ये पीडीएफ आप रखिए, और भी बहुत सारे प्रश्न हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं, और भी बहुत सारे रिपीटेड प्रश्न हैं। और जैसे कि यहाँ पे आप देखिए मध्यम मध्यांक निकालना, ठीक है, मध्यांक निकालने की मैंने मेथड ऑलरेडी आपको बता रखा है, ठीक है, और, और मध्यमान निकालना, और ये सारी चीज़ें मैं ऐसे बताता रहता हूँ। तो आ, अब अगले वीडियो में हम इसको जानेंगे, कौन सा सहसंबंध गुणांक, ठीक है, कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन। इस वीडियो को इस प्रश्न को हल करेंगे अगले वीडियो में, ठीक है। अगर आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक करके जुड़ जाइए। ये पूरा पीडीएफ आप चार साल का अपने पास रखिए, दो हज़ार इक्कीस का भी क्वेश्चन पेपर मैं आपको दे दूंगा, ठीक है, और ऐसे साथ में हम मिलकर पढ़ेंगे। तो चलिए जल्दी जल्दी सॉल्व करते हैं, ठीक है, इस क्वेश्चन को, लेकिन अगले वीडियो में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे क्लिक करके आप अगली वीडियो देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, उसे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों जानकारी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ चलिए कम एक टीम बनाते हैं ना, हम एक टीम की तरह काम करते हैं और एक इस चैनल से जुड़ जाते हैं सारे लोग, ताकि जो भी इन्फॉर्मेशन हो मैं जल्दी से जल्दी आप तक शेयर कर दूं। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। और ये देखिए एक्शन रिसर्च के बारे में मैंने ऑलरेडी बता चुका है, ठीक है। चलिए अगले वीडियो में बात करेंगे इसके आंसर्स के बारे में। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और अपने दोस्तों को कहिए थोड़ा जोड़िए। अभी उतनी अच्छी टीम बन नहीं पाई है मेरी, अच्छे बच्चे हैं लेकिन थोड़ी संख्या कम है, प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट करिए, हेल्प करिए और और बच्चों को यहाँ पर ऐड करिए। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। चलिए इसको सॉल्व करते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।